नमस्कार आप देख रहे हैं डीडी टुडे और मैं हूँ आपके साथ कीरती से आये रूप करते ही खबर की ओर गुरिदेव भासकर भारतवाज ने बताया कि सभी लोग कम से कम 21 मिट्टी के दीपक दीपवाली पर जरूर जलाएं गुरिदेव ने आगे कहा सत्सक्राइब भारतवाज पवित्र मनंदीब द्वारा विशेज वैठक का आयूजन किया गया इस दौरान राष्टवादी संत्वासकर भारतवाज ने कहा वर्षो के इंतिजार के बाद आयुद्या में राम मंदिर बन रहा है इसलिए सभी लोग स्वदेशी मिट्टी से निर्मित 21 दीपक दीपवली पर जरूर जलाएं उन्होंने कहा दुतेश्वर मंदिर भी अनेक मिट्टी के दीपकों से महकेगा गुरुदेव ने आगे कहा सत्संग द्वारा हर बार की तरह गोवर्धन पर भंडारा और सत्संग का आयुजन किया जाएगा जिसमें सबी भक्तों को आना है उन्होंने कहा जो लोग राम भगवान के दिखाएवे रास्ते पर चलते हैं उन्हें जीवन में सब कुछ मिलता है उन्होंने कहा हम राम को मानते हैं लेकिन राम की सिक्षाओं को जीवन में नहीं उतारते इसलिए ना हमारा जीवन बदलता है ना हमें राम भगवान की विशेज दया मिलती है आगे उन्होंने कहा भारत माता की सच्ची जैजब भी होती है जब हम भारत माता के लिए काम करें सेवा करें क्योंकि जब तक हम राष्ट के लिए कार नहीं करते, जीवन में धर्म को धारण नहीं करते, जब तक हम राम की संतान नहीं हो सकते, भारत माता हम पर गर्व नहीं कर सकती, दौरान ससंद परिवार के लोग मौजूद रहे ऐसे ही खबर से जुड़े रहने के लिए आप देखते रहे हैं डीडी टुड़े